यस, uh, नमस्ते वर्षा बैसला, कैसी हैं आप? आवाज़ आ रही है भाई? <coughs> अगर आवाज़ और पिक्चर क्लियर हो तो एक बार बताना भाई। यस प्लीज़ कंफर्म करेंगे, उसके बाद स्टार्ट करते हैं भाई आज की क्लास को। uh, बड़ी सारी टाइप्स की हमने, 22 टाइप्स की हमने, किसके? Curriculum के। आज हम थोड़ा सा कुछ और जानेंगे, तो कुछ आगे चलेंगे। उरूज फातिमा, अरे ये बड़े स्टाइल से हेलो लिखा भाई, हेलो। पूजा कौशिक नमस्ते, कैसे हैं पूजा मैम? ये हेलो कैसे लिखा भाई फातिमा, हमें भी सिखाओ ये तो भाई, बड़े तरीके से लिख रखा है। थोड़ा सा ठीक कर लेता हूँ इसको भी मैं ऐसे, is it okay? Yes, hopefully आपको याद होंगे ये हमने जो कल किए थे। 22 types of curriculum we have done, 11 these one and the remaining 11 are there. ठीक है, तो ये कुछ हमने किए भाई। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं भाई। आपने हमारा वो जो बैनर होता है वो भी देख लिया होगा। आज की जो क्लास है वो क्या है, अप्रोचेस की बात है ना। देखो ये जो भी अलग-अलग Curriculum है, जो भी हमने देखे हैं कि भाई डिफरेंट Types of Curriculum है, हाई टेक है, है ना, ये जितने भी Curriculum है, एमरजेंट Curriculum है, ठीक है, ये सारे जो Curriculum है इनको अब कराने का तरीका, एक दृष्टिकोण कि भाई कैसे कराया जाए, कोई भी हुआ Curriculum उसको, ठीक है, उसको हम क्या कहेंगे, अप्रोच, है ना। भाई कोई भी Curriculum हो उसको किस तरीके से अब आप कराएंगे आगे, उसको हम क्या कहेंगे, अप्रोचेस इन Curriculum, है ना। तो अप्रोचेस को देख लेते हैं। आज की जो क्लास रहेगी वो अप्रोचेस की रहेगी, इसके ऊपर भी क्वेश्चन बनते हैं भाई। और ये ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर क्वेश्चन बनते तो हैं, लेकिन जब बनते हैं एग्जाम में आते हैं तो फिर वो आपसे नहीं बनते हैं, क्योंकि आपको लगता है कि पता नहीं कहाँ से बना है, है ना। तो इसीलिए इनको थोड़ा जानना जरूरी हो जाता है।
तो ये हैं भाई हमारी अलग अलग टाइप्स हैं जो हम टेन टाइप्स करेंगे अप्रोचेज इन Curriculum, आज का जो टॉपिक है। और उसमें जो हमारी टाइप रहेंगी, सबसे पहले Topical Approach है ना, concentric approach, concept approach, spiral approach, modular approach, thematic approach, vertical and horizontal approach, widening horizon approach, issues centered approach and the last one will be eclectic approach. ठीक है, आज ये दस टाइप की अप्रोचेस हम करेंगे। अरे पूजा कौशिक ने भी लिख दिया भाई, बढ़िया सर, बड़े इसी स्टाइल से। गुड इवनिंग आकांक्षा गर्ग और गुड इवनिंग भाई, ग्रेट इवनिंग भाई करिश्मा गुप्ता जी को, है ना, आपकी इवनिंग ग्रेट होती है, गुड नहीं होती है। ठीक है, तो भाई ये जो है ये दस तो वो रहेंगे हमारे अलग अलग डिफरेंट अप्रोचेज रहेंगी जिनसे हम आज देखेंगे कि भाई कैसे कैसे हम किसी भी Curriculum को हम पढ़ा सकते हैं, बता सकते हैं, सिखा सकते हैं बच्चे को। ठीक है, देखो सबसे पहले अगर मैं आपसे पूछना शुरू करूँ, ठीक है, थोड़ा थोड़ा इन्वॉल्वमेंट करते हैं आपकी भी, क्या लगता है टॉपिकल Curriculum में क्या होगा? अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए, मैं ठीक से नहीं दिख रहा, आप ठीक से नहीं दिख रहे। <coughs> Yes, good evening Pooja Arya. भाई ठीक से नहीं दिख रहा, आप ठीक से नहीं दिखने के दो तरीके हैं। एक तो आ, मैं वैसे ठीक सा ना दिख रहा हूँ, और एक ये कि भाई मैं मेरा कैमरे में कुछ गड़बड़ है, वो मुझे ठीक सा ना दिखा रहा हूँ। ठीक है, तो थोड़ा सा बता देना। एक हो सकता है कि भाई आपके उसमें बफरिंग हो रही हो तब मैं ठीक सा ना दिख रहा हूँ। ठीक है, तो कारण अलग अलग हो सकते हैं, एक बार बता दो कि किस तरीके से ठीक सा नहीं दिख रहा हूँ। ठीक है, तो ये देखो दस अलग अलग अप्रोचेस हैं जिनको आज हम डिस्कस करेंगे। और जैसे कि मैं बात कर रहा था कि Topical Approach, Topical Approach होती क्या है? What is topical approach? क्या लगता है आपको? ये जो शब्द है टॉपिकल, ये बनेगा किससे? टॉपिक से। इस चीज को समझो, ये बनेगा किससे? टॉपिक से। दिख गया, ओके। सुनीता सिंह जी कैसे हैं आप बहन जी? जी ठीक है, तो ये क्या है? Topical Approach है या सामयिक उपागम है। Topical Approach जो शब्द बना है वो बना है टॉपिक से। जब हम किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर चलते हैं, जब हम किसी पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर चलते हैं उसको हम Topical Approach कहेंगे। और इसमें एक और खास बात होती है, देखिए टॉपिक से बना टॉपिकल, है ना, पहली बात। बात नंबर दो ये है कि इसमें Topical Approach का मतलब ये है कि हम एक पर्टिकुलर ग्रेड, एक पर्टिकुलर ग्रेड में ही उस एक टॉपिक को पूरे को कवर करा देते हैं। इसके ऊपर क्वेश्चन बन चुका है, मैं दिखाऊंगा आपको कि कैसे प्रश्न बनता है।
ठीक है। उसके बाद जी मैं बहुत बढ़िया हूँ सुनीता मैम, ठीक है जी, बहन जी देखो मेरा कितना ध्यान रखती है, ठीक है। तो ये क्या कहते हैं कि भाई अगर कोई भी टॉपिक है, अगर वो आप किसी भी एक पर्टिकुलर ग्रेड, मतलब एक पर्टिकुलर क्लास में, मान लो आप समझ के चलें कि भाई एक टॉपिक है सॉइल, ठीक है जी, एक टॉपिक है सॉइल। अगर हम ये सोच के चले कि भाई सॉइल जो टॉपिक है एक छोटा सा टॉपिक है, है ना, डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉइल्स हमें बताने होते हैं, तो उसको हम क्या करेंगे सिक्स्थ क्लास में ही शुरू करके और सिक्स्थ क्लास में ही उसको एंड भी कर देंगे, स्टार्ट भी कर देंगे और एंड भी कर देंगे टोटल सॉइल टॉपिक को, है ना। तो ये जो हमारी अप्रोच होगी, जब हम ये सोच के चलते हैं कि आज मान लो मैं ये सोच के चलूँ कि भाई आज मुझे अप्रोचेज को ख़त्म करना है आज ही, ठीक है, मतलब एक पर्टिकुलर टाइम फ्रेम के अंदर जब हम एक पर्टिकुलर टॉपिक को लेके सोचते हैं कि इसको ख़त्म करना है, है ना, कंप्लीट कराना है, तो उस अप्रोच को हम कहते हैं Topical Approach, है ना। जैसे कि ये जो है ये एक Topical Approach है कि आज मुझे जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ अप्रोचेस हैं Curriculum को कराने की वो कंप्लीट कराना है, तो ये एक Topical Approach है। Okay, in this approach a particular topic is started in a particular class and finished over there, है ना। एक ही पर्टिकुलर क्लास में एक टॉपिक को स्टार्ट भी करेंगे और वहीं पर फिनिश भी कर देंगे। ओके, तो उसको क्या कहेंगे हम, Topical Approach, याद रखना, ठीक है। टॉपिक से बना है टॉपिकल, ट्रॉपिकल में मत चले जाना, ठीक है। आगे चलते हैं। देखो कंसेंट्रिक, कंसेंट्रिक, कंसेंट्रिक मतलब ऐसे ऐसे करके, जैसे स्पाइरल होता है। कंसेंट्रिक और स्पाइरल, स्पाइरल हम अलग से पढ़ेंगे, एग्रीड, मान लिया, लेकिन ये फिर भी मिलते जुलते हैं, ठीक है। कंसेंट्रिक की बात अगर हम करें तो कंसेंट्रिक होगा भाई कुछ ऐसे, ठीक है। देखो टॉपिकल में क्या था, चीज को समझना, टॉपिकल में क्या था कि भाई हम एक टॉपिक को एक पर्टिकुलर ग्रेड में शुरू करके और उसी में ख़त्म कर देते हैं, ठीक है, किसी भी एक पर्टिकुलर ग्रेड में। वहीं पर कंसेंट्रिक में क्या होगा कि हम एक ही टॉपिक को एक उसमें पढ़ाएंगे, एक क्लास में पढ़ाएंगे, फिर उसको थोड़ा सा और वाइड करके अगली क्लास में पढ़ाएंगे, फिर थोड़ा सा और वाइड करके फिर अगली क्लास में पढ़ाएंगे, फिर थोड़ा सा और वाइड करके अगली क्लास में पढ़ाएंगे। तो ये जो अप्रोच कहलाएगी ये Concentric Approach कहलाएगी। आनंद कुमार जी मैं बहुत बढ़िया हूँ जी, ठीक है, आप ठीक हैं आनंद जी? तो ये कौन सी अप्रोच कहलाएगी, Concentric Approach. Concentric Approach क्या होती है, जो आ, मतलब एक क्लास में आपने कुछ थोड़ा सा बताया, उसके बाद में आपने थोड़ा सा और बताया, फिर उसके बाद नेक्स्ट आपने ग्रेड में आपने कुछ और बताया, फिर और बताया, फिर और बताया। जैसे कि मैं एग्जांपल दूं आपको, फॉर एग्जांपल एक टॉपिक होता है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम, ठीक है जी। एक टॉपिक क्या है, डाइजेस्टिव सिस्टम है, ठीक है। अब डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में आप क्या जानेंगे, सिक्स्थ क्लास में आप क्या पढ़ेंगे कि भाई जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो कैसे कैसे, मतलब अलग अलग जो मिनरल्स होते हैं, है ना, या जो अलग अलग कार्बोहाइड्रेट और वो जो सिस्टम होता है वो सारा भाई क्या क्या हमारे आवश्यकताएं हैं, फैट है, कार्बोहाइड्रेट है, विटामिन्स है, ठीक है, उन सब के बारे में बताते हैं सिक्स क्लास में। फिर जैसे ही सेवन्थ क्लास में होते हैं उसी चीज़ को रिलेट करते हुए थोड़े से और हमारे ऑर्गन लेवल पे चले जाते हैं, थोड़ा सा फिर नहीं उसके ऊपर एलिमेंट्री कैनाल की बात करते हैं, ठीक है ना। एलिमेंट्री कैनाल के बाद में फिर कहाँ पर चले जाते हैं, अगली क्लास में आप देखेंगे कि ऑर्गन लेवल पे चले जाएंगे, है ना। तो वो क्या है, हम धीरे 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 ग्रेड वाइज उस चीज़ को बढ़ाते हुए जा रहे हैं। उस अप्रोच को हम क्या कहेंगे, कंसेंट्रिक अप्रोच कहेंगे। पढ़ के देख लेंगे। Here knowledge is widened slowly, है ना, नॉलेज को हम धीरे धीरे वाइड करते चलते हैं and steadily like concentric circles, जैसे ये सर्कल आपको दिख रहे हैं कंसेंट्रिक सर्कल्स हैं। Thus a subject matter is taken and spread over number of years. एक ही चीज को हम लेकर और नंबर ऑफ ईयर्स तक चलते रहते हैं, ठीक है। एक में ही खत्म कर दिया तो टॉपिकल, अलग अलग ग्रेड्स तक चलता रहा तो कंसेंट्रिक, थोड़ा सा रिलेट कर लेना, ओके। चलिए जी, बड़ी अच्छी बात है, अब ठीक है। तो अब बात आती है, देखो अलग अलग अप्रोचेज हैं। एक चीज आती है Concept Approach, Concept Approach है ना। Concept Approach का मतलब क्या है कि हम जब एक पर्टिकुलर, एक जो एक सेंट्रल जो एक आइडिया होता है या किसी बिग आइडिया की बात करते हैं, है ना, बिग आइडियाज की बात करते हैं। This approach moves away from subject specific content and instead, instead emphasizes big ideas that span multiple subject areas or discipline. देखो एक कोई हो सकता है एक बड़ा आइडिया हम लेके चले, ठीक है, जैसे कि इसमें दे भी रखा है कि एक बिग आइडिया हो सकता है चेंज, एक शब्द है भाई परिवर्तन अपने आप में, ठीक है। तो अब ये जो परिवर्तन है ये केवल और केवल एक सब्जेक्ट तक सीमित नहीं है, ये सभी में चलेगा और ये मतलब एक बहुत बड़ा आइडिया है, हर चीज़ में चेंज होता है। जैसे कि कहेंगे कि भाई variety of ways ways from pattern in mathematics, जैसे मैथमेटिक्स में हम कहेंगे तो जो पैटर्न में चेंज होता है उसको भी हम कहेंगे, to civilizations in social studies, और सिविलाइजेशंस में भी चेंज होता है। तो जब हम किसी बहुत बड़े आइडिया की बात करें, बिग आइडिया की बात करें, मतलब या हम किसी एक पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को लेकर चले कि ये कॉन्सेप्ट हमें बच्चे को समझाना है, तो उसमें हम इंटरडिसिप्लिनरी भी चल सकते हैं। जैसे कल हमने देखा कि भाई इंटरडिसिप्लिन मतलब अलग अलग डिसिप्लिन्स में उस चीज़ को लेके, ठीक है।
तो वो क्या कहलाएगी? Concept Approach. जब आप किसी पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को बच्चे को समझाना चाहते हैं तो। ओके, चलिए, विषयगत मतलब एक पर्टिकुलर विषय के बारे में, ठीक है, समझ पा रहे हैं आपको इसको। आगे चलते हैं भाई, एक होती है स्पाइरल। स्पाइरल जैसा कि मैंने कहा कंसेंट्रिक के जैसा ही है। स्पाइरल होता है कुछ ऐसा, है ना। स्पाइरल में क्या होगा कि हम शुरुआत में एक चीज को हल्के से बताएंगे, फिर क्या करेंगे, उसी चीज को रिपीट करेंगे। आप देखना कभी भी आ, किसी भी बुक को देखना, आप जब सिक्स्थ क्लास की बुक उठाएंगे तो उसमें क्या होगा, पहले जो फिफ्थ क्लास में करवाया गया था उसका हल्का सा हिंट देके और फिर आगे चलेंगे सिक्स्थ क्लास के बारे में, ठीक है। फिर जब आप सेवन्थ क्लास की बुक में उसी चैप्टर को देखेंगे तो आप क्या पाएंगे, पहले एक इंट्रोडक्शन दिया जाएगा सिक्स्थ क्लास का कि जैसा कि आपने छठी कक्षा में पढ़ा है, है ना, ऐसा कुछ होता है ना, उसके बारे में बताया जाएगा, रिलेट किया जाएगा। ये क्या कहला रहा है? स्पाइरल। जहां से आप चले थे वहां पर एक बार आप फिर से जाएंगे और फिर आप धीरे से ऊपर चढ़ जाएंगे, फिर आप वहां पर चलेंगे, फिर आप धीरे से ऊपर चले जाएंगे। तो ये जो सिस्टम चलता है उसको हम क्या कहेंगे? Spiral Approach, है ना। ये क्या है? ये स्पाइरल है। स्पाइरल कुछ ऐसे होता है भाई, है ना, स्पाइरल बाइंडिंग वाला वही है ये। तो इसमें क्या है? Spiral approach. अब पहली बात देखो, याद रखने की बात है भाई, बड़ी है ये बात, ठीक है, ऐसी ऐसी चीजें याद रखा करो। पहली बात तो ये जो अप्रोच दी है, ये दी किसने है? ये दी है भाई जेरोम ब्रूनर ने, है ना, काफी इंपॉर्टेंट नाम है ब्रूनर, जो कि हम कंस्ट्रक्टिविज्म में ही पढ़ते हैं, ठीक है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट में पढ़ते हैं। तो ये जो अप्रोच दी है ये दी है जेरोम ब्रूनर ने। जय हिंद गुरुदेव, कैसे हैं आप? गगन सर कैसे हैं? Propose this approach. Here students first learn a concept और टॉपिक इंट्यूटिवली। शुरुआत में क्या होता है कि किसी भी कॉन्सेप्ट या टॉपिक को हम इंट्यूटिवली, इंट्यूटिव मतलब सहजता से, अपने आप से, ठीक है, चीजों को सीखते हैं, ठीक है। They then revisit the ideas repeatedly. फिर हम क्या करेंगे, वो जो आइडिया है, एक पर्टिकुलर आइडिया, उसी को हम दोबारा से रिविजिट करेंगे ईच टाइम, हर बार, adding to what they have already mastered until full master. हम हर बार ईच टाइम हम उसको रिपीट करेंगे, उसी आइडिया को रिविजिट करेंगे और तब तक करते रहेंगे जब तक फुल मास्टरी ना हो जाए। मतलब हम रिवीजन करते रहेंगे बार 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 बार, नया कंटेंट आता रहेगा और एट द एंड हम मास्टरी कर जाते हैं, ठीक है। तो ये जो एक दृष्टिकोण होता है ये क्या कहलाएगा? स्पाइरल कहलाएगा। दिया किसने है? याद रखना है, जेरोम ब्रूनर ने दिया है।
आगे बात कर लेते हैं। This technique is often used in teaching where first the basic facts of a subject are learned without worrying about details. शुरुआत में हम डिटेल्स की बात ही नहीं करते, शुरुआत में हम हल्का सा बताते हैं, फिर उसके बाद में हम बार बार वहां पर जाएंगे और फिर और गहराई में, फिर फिर जाएंगे, फिर थोड़ा सा और गहराई में, फिर और गहराई में, है ना। Here key concepts are presented repeatedly, जो की कॉन्सेप्ट है उसको बार बार कहा जाएगा, है ना, throughout the curriculum but with deepening layers, लेकिन जो उसकी लेयर्स है वो और ज़्यादा डीप होती जाएंगी हर बार। ओके, हाँ जी, जय हिंद सर, बिल्कुल जय हिंद गुरुदेव जी, आपको भी। ठीक है, जो जटिलता की परतें हैं वो गहरी होती चली जाती हैं। चलो इसका एक आंसर दे दो भाई जल्दी से, क्वेश्चन है आपके सामने, फटाफट से आंसर बता दो, आप थोड़े से एक्टिव हो जाओ, देखते हैं आप कितने आंसर कर पाते हैं। शाबाश शाबाश, वेरी गुड। देखते हैं कौन आंसर दे पा रहा है सबसे पहले। In a dash curriculum, learning is spread out over time rather than being concentrated in shorter periods. In this curriculum, material is revisited, revisited repeatedly after, over months and across grades. Different terms are used to describe such an approach, including distributed and spaced. Yes, क्या आंसर होगा भाई? बी, स्पाइरल Curriculum, है ना। आप जैसे कि देख पा रहे हैं कि बार बार दोहराया जाता है, जहां पर भी शब्द आ जाए, मैं फिर से कह रहा हूं, जहां पर भी शब्द आए जहां बार बार दोहराया जाए उसको हम क्या कहेंगे? स्पाइरल Curriculum हो जाएगा। बी हमारा आंसर होगा बिल्कुल सही। ठीक है, चलिए जी, वेरी गुड। उसके बाद देख लेते हैं Modular Approach, है ना। मॉड्यूल, मॉड्यूल का मतलब क्या होता है? मॉड्यूल का मतलब होता है जब हम सभी चीजों को, देखो हमें अगर कोई भी कॉन्सेप्ट समझाना है किसी बच्चे को, ठीक है, किसी चीज के बारे में बताना है, अच्छे से बताना है, तो हम उससे रिलेटेड जितनी भी चीजें हैं उन सबको इकट्ठा कर देंगे। उससे रिलेटेड जितनी भी चीजें हैं सबको इकट्ठा कर देंगे। जैसे कि मैं कहूँ कि भाई अब आपको टीचर बनना है, टीचर बनने के लिए आपको Education के बारे में सारी चीज़ों का पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये एक Modular Approach है कि हम हर चीज़ को आपके लिए इकट्ठा कर रहे हैं कि भाई Curriculum कैसे होगा, प्लानिंग कैसे होगी, इवेल्युएशन आपको कैसे करना है, ठीक है। तो ये क्या अप्रोच होगी? मॉड्यूलर, मतलब अलग अलग एंगल से चीज़ों को मिलाकर फिर फाइनली एक चीज़ को समझाना Modular Approach कहलाता है। जी बिल्कुल जी, सुनीता सिंह जी, बी ही आंसर है इसका, ठीक है। अब देख लेते हैं Modular Approach को समझ लेते हैं थोड़ा सा। It leads to complete units of instruction, है ना। जब हमें एक यूनिट, कोई इंस्ट्रक्शन है उसको कंप्लीट करने के लिए, फाइनल करने के लिए इसका यूज किया जाता है। Module is a unit of work in a course of instruction that is virtually self contained and a method of teaching that is based on building up skills and knowledge in discrete units. ठीक है जी, जो असतत इकाइयों में कौशल और ज्ञान के निर्माण पर आधारित है। ये देखिए एक्चुअली क्यूटेशन है, इसलिए मैंने ऐड कर दी है। बाकी समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से इस बात को समझिए कि रचनावाद में पियाजे, वाइगोत्स्की, ब्रूनर आदि सम्मिलित हैं। मतलब यदि आपको रचनावाद समझना है या आपको कंस्ट्रक्टिविज्म समझना है तो आप अकेले पियाजे को पढ़कर नहीं समझ पाएंगे, अकेले वाइगोत्स्की को पढ़कर भी नहीं समझ पाएंगे, अकेले ब्रूनर को पढ़कर भी नहीं समझ पाएंगे। जब आप इन सभी को पढ़ते हैं तब जाके आपको पता चलता है कि अच्छा रियल में कंस्ट्रक्टिविज्म ये चीज़ है। और ये जो अप्रोच है, जब हम अलग अलग एंगल से हर चीज़ को समझाने के लिए कुछ अलग अलग तरीकों का प्रयोग करते हैं, उसको क्या कहा जाता है? मॉड्यूलर। मॉड्यूल का मतलब होता है कंप्लीट अपने आप में, ओके, जिसमें सारी ही चीज़ें हों उसको हम कहते हैं module. Okay, after that thematic. Thematic approach नाम से ही दिख रहा है भाई, एक पर्टिकुलर कोई भी थीम होगी, ठीक है, और उससे रिलेटेड अगर हम लेके चलते हैं चीज़ को तो उसको क्या कहेंगे? Thematic Approach कहेंगे। ठीक है, ये है जी थीम, मतलब चीज़ें जो है एक पर्टिकुलर थीम की तरफ जब आती होंगी। Here different areas in the curriculum are related to central theme. एक सेंट्रल थीम होती है और जो डिफरेंट एरियाज इन Curriculum है वो उससे ही रिलेटेड होते हैं। Teachers role is to initiate the theme and students construct their own knowledge. जो टीचर होगा वो एक बार थीम को स्टार्ट कर देगा। जैसे कि मैं कहूँ कि भाई आज थीम पे बात करते हैं कि भाई flaws in education system in India, है ना, कि भाई इंडिया में जो Education सिस्टम उसमें क्या क्या फ्लॉज हैं, अगर उसके ऊपर हम बात करें, एक थीम दे दी मैंने आपको और आप उसके ऊपर बात करें, ठीक है, इनिशिएट करके छोड़ दिया और फिर आप आपस में उसके ऊपर बात कर रहे हैं, तो वो क्या कहलाएगा? Thematic Approach होगा कि जब हम एक पर्टिकुलर थीम को लेकर बात करते हैं तो, ठीक है। उसके बाद में वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल अप्रोच, एक होती है वर्टिकल, एक होती है हॉरिजॉन्टल, ठीक है। वर्टिकल आर्टिकुलेशन या कोहेरेंस भी इसको कहा जाता है। When a curriculum is vertically aligned और vertically coherent, what students learn in one class, यहां से समझो, जो भी बच्चा एक क्लास में पढ़ता है, कोर्स और grade level prepares them for the next lesson, course और ग्रेड लेवल, ठीक है। देखो भाई, जब हम कुछ चलते हैं ऐसे, तो वो क्या कहलाता है? वर्टिकल। वर्टिकल मतलब ऐसे। वहीं पर हॉरिजॉन्टल क्या हो जाएगा? ऐसे, है ना। होराइजन आपने शब्द सुना होगा, जहाँ पर सूरज डूबता है, जब डूबता हुआ दिखाई देता है, डूबता तो नहीं है, ठीक है ना, कहीं कहीं डूबता है तो कहीं ना कहीं निकल ही रहा है, ठीक है। तो उसको क्या कहेंगे? होराइजन कहेंगे। और जो ऐसे चलता है उसको हम क्या कहेंगे? वर्टिकल कहेंगे। मतलब अब वो किसी अगले लेसन के लिए भी हो सकता है, अगले कोर्स के लिए भी हो सकता है और अगले ग्रेड के लिए भी हो सकता है, है ना। लेकिन जब ऐसे चलता है, एक Curriculum जो ऐसे फैल कर चलता है, तो उसको हम क्या कहेंगे? हॉरिजॉन्टल कहेंगे। और जब आपने एक ग्रेड में कुछ पढ़ा, फिर उसी चीज़ से रिलेटेड अगले ग्रेड में कुछ पढ़ा, फिर उससे रिलेटेड अगले ग्रेड में कुछ पढ़ा, तो उसको हम क्या कहेंगे? वर्टिकल कहेंगे, ठीक है। ये हो गया अपना horizontal articulation. It is called also called correlation, है ना। कोरिलेट करके हम एक चीज़ को एक ही उसमें कोरिलेट करके समझा देते हैं। It refers to the arrangement of content based on the relatedness of topics, themes, skills और processes in two or more subject courses in same grade. जब सेम ग्रेड में हम करते हैं वो क्या कहलाएगा? हॉरिजॉन्टल कहलाएगा। जैसे मैंने कहा कि भाई आप आ, कल मैंने एग्जाम्पल दिया था कि भाई वाटर को आप हिस्ट्री में ही पढ़ा रहे हैं, ज्योग्राफी में भी पढ़ा रहे हैं, साइंस में भी पढ़ा रहे हैं, इंग्लिश में भी पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो जब आप अगर सेम ग्रेड में उसको पढ़ा रहे हैं तो वो हॉरिजॉन्टल अप्रोच है, ठीक है। लेकिन अगर आप वाटर को ही आपने साइंस में सिक्स्थ क्लास में ही पढ़ाया, फिर आपने सेवन्थ क्लास में पढ़ाया साइंस में ही, ठीक है, फिर आपने एट्थ क्लास में भी पढ़ाया, तो उसको क्या कहेंगे हम? वर्टिकल अप्रोच हो जाएगी, मतलब जो नीचे से ऊपर की तरफ चलता है, है ना। सेम ग्रेड, सेमेस्टर और trimester. For example mathematical and scientific thinking, है ना। हमें पता है कि भाई जो मैथमेटिकल थिंकिंग अगर बच्चे की डेवलप करनी है, साइंटिफिक थिंकिंग डेवलप करनी है, तो हम एक हॉरिजॉन्टल लेवल पर चलते हैं, है ना, कि भाई ये टॉपिक जो है हमें इस लेवल पे कंप्लीट करा देना है, वो क्या कहलाएगा? हॉरिजॉन्टल कहलाएगा, है ना। दोनों को इंटर रिलेट करके, मैथमेटिकल और साइंटिफिक थिंकिंग को इंटर रिलेट करके हम एक ही कक्षा में लेकर चलते हैं, वो हॉरिजॉन्टल अप्रोच कहलाता है। ओके, चलिए इसका आंसर दीजिए आप जल्दी से। कैसे हैं डॉक्टर साहब? अरे फातिमा तो आंसर भी भाई बड़े स्टाइल से बता रही है। इसका आंसर बताओ चलो स्टाइल से, शाबाश। जिस पाठ्यचर्या में एक पाठ के ज्ञान को अगले पाठ के ज्ञान से पूरे अध्ययन कार्यक्रम में संबंध किया जाता है उसे कहते हैं क्या? शाबाश, बताएंगे।
शाबाश, बताइए भाई क्या कहा जाता है उसे? एक क्लास को जब अगले क्लास से रिलेट किया जाता है। In a curriculum where if there is linking knowledge from one lesson to the next across a program of study, it is क्या कहलाएगा भाई? आनंद कुमार जी ने कहा ए। यस, एनीबडी एल्स? शाबाश, जल्दी से आंसर दिया करो भाई। आकांक्षा गुप्त गर्ग ए। कोई और भाई? शाबाश, वेरी गुड। गुरमीत कौर ए, शाबाश। अरे आकांक्षा मैडम सही आंसर को आपने हटा ही दिया, सही वह कहा है अभी तक सभी ने, आनंद कुमार जी ने भी, गुरमीत कौर ने भी और आपने भी। नहीं आकांक्षा गर्ग आप सी अब गलत कह रहे हैं। स्पाइरल Curriculum जो इन्होंने लिख रखा है, जो इन्होंने टिक मार्क कर रखा है वो गलत कर रखा है, ठीक है। स्पाइरल में देखो जब बात आएगी ना कि भाई हम रिपीटेडली चलेंगे, शब्द को समझो, शब्दों पर ध्यान दो। जब कहा जाएगा कि रिपीटेडली चलेंगे हम और, और डीपंड जाते चले जाएंगे, जाते चले जाएंगे, तब तो होगा हमारा स्पाइरल। लेकिन यहाँ पर सीधा सीधा कहा गया है कि एक पाठ के ज्ञान को अगले पाठ के ज्ञान से पूरे अध्ययन कार्यक्रम में संबंध किया जाता है, ठीक है ना। तो उसको क्या कहा जाएगा? हमें ऊर्ध्वाधर या वर्टिकल Curriculum कहा जाता है। वर्टिकल मतलब जब पहले एक में पढ़ाया, फिर उसको दूसरे में पढ़ाया, फिर तीसरे में पढ़ाया, फिर चौथे में पढ़ाया, तो वर्टिकल जो ऐसे चलता है। इसका आंसर होगा जी, जी आप कह रहे हैं कि प्रीवियस से कनेक्ट हो रहा है, नहीं, लेकिन प्रीवियस से कनेक्ट होना एक अलग चीज है, प्रीवियस को रिपीट करना एक अलग चीज है। मेरी बातों पर ध्यान दो। जो स्पाइरल होता है, देखो मैं बताता हूँ, स्पाइरल में क्या होगा, आपने ऐसे कुछ किया, ये पूरा कर दिया, लेकिन इसको बाद में फिर आप फिर आप फिर से इसको रिपीट कर रहे हैं और फिर आप दूसरी जगह पे जा रहे हैं, फिर से रिपीट किया, फिर यहाँ पर फिर से रिपीट किया, तो ऐसे जो चलता है वो स्पाइरल होता है। जब तक रिपीट करना का शब्द ना आए तब तक आप स्पाइरल नहीं कहेंगे। इस चीज को समझेंगे थोड़ा सा ना, ठीक है। तो ये ऊर्ध्वाधर है, वर्टिकल Curriculum है, प्लीज थोड़ा सा कंसिडर करेंगे, ओके। चलो इसको बता दो, कोई बात नहीं, देखते हैं। Curriculum organization used for different concepts at the same class. एक ही क्लास में curriculum organized used for different concepts, है ना, अलग अलग कॉन्सेप्ट्स के जब हम ऑर्गेनाइज करते हैं एक ही क्लास में, तो वो कौन सा होगा Curriculum? शाबाश, बताइए बताइए बताइए, क्या होगा आपका आंसर ऐसे में? अब आप सोच रहे होंगे कि पहली बात तो ये टॉपिक ऐसा है, है ना, ऊपर से इसके ऊपर क्वेश्चन ऐसे आ जाते हैं, है ना, जो उलझाते हैं। लेकिन वही है भाई, जिन्होंने ये किया है उन्हीं का सिलेक्शन हुआ है, ये मान के चलिए। जो आपको एक लिमिट से बियॉन्ड जाना पड़ेगा, जहाँ तक सब कर रहे हैं उसमें सिलेक्शन नहीं है। जी वेरी गुड, अब की बार आपका जवाब बिल्कुल सही है, वो होगा हॉरिजॉन्टल, है ना, क्योंकि सेम क्लास में है। अगर डिफरेंट क्लास में होता, बढ़ते हुए होता, तो हम क्या कहते हैं उसको, हम बोलते हैं वर्टिकल, ठीक है। लेकिन ये कहाँ पर है, सेम क्लास में है और हम डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स को ऑर्गेनाइज करके पढ़ा रहे हैं, तो उसको हम क्या कहेंगे, हॉरिजॉन्टल या क्षैतिज, ठीक है। इसका आंसर ए सही है, गुरमीत कौर जी। हाँ, गलतियां ज़्यादा हो रही हैं, इसीलिए हो रही हैं क्योंकि ये जो टॉपिक हैं ये आज तक अनछुए हैं, आपने इनको कभी पढ़ा ही नहीं है ढंग से, है ना। <coughs> ना कभी किसी एकेडमी ने इनको अच्छे से पढ़ाया है आपको, ना किसी टीचर ने अच्छे से पढ़ाया है, इसलिए क्या है ये आपको कंफ्यूज कर रहे हैं, ठीक है। जबकि ये क्वेश्चंस जो हैं ये आसान हैं, आप थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे, मैं कहूँगा वीडियो को दो तीन बार देखिए, आपको चीज़ें समझ में आएंगी, हर बार कुछ ना कुछ नया आपको दिखाई देगा। ओके, चलिए अब आएगा भाई Widening Horizon Approach, है ना, नाम से ही दिख रहा है Widening Horizon Approach, जहां पर जो होराइजन है वो वाइड होता चला जाए, खुलता चला जाए, ठीक है, उसको हम क्या कहेंगे, Widening Horizon Approach, है ना। और इसके लिए एक जो मैं की पॉइंट जो बता रहा हूँ वो है फ्रॉम लोकल, देखो ये है लोकल टू ग्लोबल। जब हमारी अप्रोच चलती है फ्रॉम लोकल टू ग्लोबल, उसको हम क्या कहेंगे, Widening Horizon Approach. जैसे मैं कहूँगा कि भाई शुरुआत में हमें क्या करना होता है, जैसे कि होता है कि भाई मान लिया बच्चे हैं स्कूल में, है ना, हम उनको कहेंगे कि भाई चलो आज ये बताओ टिफ़िन में कौन कौन क्या क्या लेके आया है, है ना। अब बच्चे अपने टिफ़िन खोलेंगे, वो बताएंगे कि जी मैं चावल लेके आया हूँ, मैं रोटी लेके आया हूँ, दाल है, ठीक है, ये है, मतलब उससे हम क्या करेंगे, ये लोकल चीज़ है जो हमारे पास है। फिर उससे हम धीरे धीरे क्या जाएंगे कि भाई ये जो है रोटी है, रोटी से हमें क्या मिलता है, कार्बोहाइड्रेट मिलता है ना, जो दालें हैं उनसे क्या मिलता है, प्रोटीन मिलता है, है ना। तो ये जो चीज़ें हैं इनसे हम जाएंगे अगर डाइजेस्टिव सिस्टम पे, और फिर उससे हम अगर आगे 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 चलते चले जाएंगे तो वो क्या कहलाएगा हमारा, Widening Horizon Approach, है ना। या आप इस चीज़ को समझेंगे, फिर से मैं कह रहा हूँ लोकल टू ग्लोबल, है ना, अपने आसपास की चीज़ों से और फिर बाहर की तरफ ग्लोबल की तरफ जाना, वो क्या कहलाता है, Widening Horizon Approach. देख लेते हैं क्या है। It is the traditional approach, ये एक ट्रेडिशनल अप्रोच है। यही होता है कि भाई हम अपने आसपास की चीज़ों के बारे में बात करते हैं, है ना, और फिर हम बाहर की तरफ जाते हैं।
दोनों में डिफरेंस क्या है, किन दोनों में डिफरेंस क्या है भाई, ये बता दो मुझे एक बार, फिर मैं दोबारा रिपीट कर दूंगा, कोई इश्यू नहीं है, ठीक है। It is a traditional approach, it starts with the child first studying things in their local environment. पहले जो बच्चा है इसको लोकल एनवायरनमेंट में पढ़ता है, and expands outward in concentric circles, जो Concentric Approach है उसी से रिलेटेड है, as it moves up in grades, और ये आगे आगे ग्रेड्स में मूव करता चला जाता है फ्रॉम लोकल टू ग्लोबल। इस चीज को आपको याद रखना है, समझना है। हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल, देखो भाई मेरी बात को समझो, जैसे मैंने शुरुआत में कहा था जो Topical Approach है, पहले तो हॉरिजॉन्टल को समझ लो कि भाई एक चीज आती है मैथ्स में, ठीक है, और एक चीज आती है साइंस में, ठीक है। अगर हम इन दोनों की ही चीजों को, मान लो सेवन्थ क्लास का एक बच्चा है, कोई एक ऐसा टॉपिक है जो रिलेटेड है मैथ्स से भी और साइंस से भी, मान के चलो, ठीक है, और अब हम इन दोनों को रिलेट करके, अब हम इन दोनों को रिलेट करके हम बच्चे को अगर सिखा रहे हैं तो वो क्या होगा, वो हॉरिजॉन्टल होगा। प्लीज चीज को समझो, वो क्या होगा, हॉरिजॉन्टल होगा, ठीक है। लेकिन अगर एक चीज ऐसी है, जैसे कि मैंने आपको एग्जांपल दिया कि भाई हमने डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में बताया सिक्स्थ क्लास में, कुछ चीज़ें बताई, फिर जब बच्चा सेवन्थ क्लास में हुआ हमने थोड़ा सा और ज़्यादा उसके बारे में बताया, फिर जब बच्चा थोड़ा सा एट्थ क्लास में हुआ फिर हमने उसके बारे में और ज़्यादा बताया, फिर जब नाइन्थ क्लास में हुआ फिर हमने उसके बारे में और ज़्यादा बताया। तो ये जो अप्रोच चल रही है ये ग्रेड वाइज चल रही है, समझो इस चीज़ को। ये जो अप्रोच है ये ग्रेड वाइज चल रही है, एक ग्रेड से दूसरी ग्रेड तक ऐसे जा रही है, वर्टिकल जा रही है। तो जो वर्टिकल अप्रोच है वो ऐसे चलती है, जो हॉरिजॉन्टल अप्रोच है वो ऐसे चलती है। जब हम एक ही चीज़ को समझाने के लिए एक ही कक्षा में अलग अलग चीज़ों, अलग अलग सब्जेक्ट्स का प्रयोग करेंगे, उसको कहेंगे हॉरिजॉन्टल। प्लीज समझो। और जब हम एक सब्जेक्ट को समझाने के लिए, एक टॉपिक को समझाने के लिए, एक कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए कुछ ऐसे चले, पहले एक कक्षा में कुछ बताया, फिर अगले में कुछ बताया, फिर अगले में कुछ बताया, तो उसको हम क्या कहेंगे, वर्टिकल कहेंगे, ठीक है। एक बार इससे रिलेटेड क्वेश्चन देख लो, आपको ज़्यादा समझ में आ जाएगा। अब देखो इस क्वेश्चन को, जिस पाठ्यचर्या में एक पाठ के ज्ञान को अगले पाठ के ज्ञान से समझो, ठीक है ना, पूरे अध्ययन कार्यक्रम में संबंध किया जाता है, उसे हम क्या कहते हैं, वर्टिकल कहते हैं। और जब हम डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स को सेम क्लास में कर रहे हैं, डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स को सेम क्लास में कर रहे हैं, उसको हॉरिजॉन्टल कहा जाता है। ठीक है, थोड़ा सा एक बार ध्यान दो, हॉरिजॉन्टल ये होता है, वर्टिकल ये होता है। आप थोड़ा सा अगर माइंड लगाएंगे तो आप समझ जाएंगे कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। ठीक है, ये आ गया भाई अपना widening horizon, local to global. थोड़ा सा इसको अगर आपको भाई समझ में आया है तो एक बार थोड़ा सा कंफर्म कर देंगे मुझे, है ना, बता देंगे कि आ, फिर से अगर रिपीट करना है तो फिर से बता देना, मुझे कोई इशू नहीं है। ठीक है, समझ में आना चाहिए, the best thing is that कि भाई अगर आपको समझ में आ रहा है तो सब सही है, समझ में नहीं आ रहा तो कुछ सही नहीं है, है ना। कि एग्जाम में ऐसा ना हो कि आपके सामने क्वेश्चन आए और आप फिर घबरा जाओ उनको देख के, घबराना नहीं है। ओके, चलिए अगली अप्रोच देखते हैं, issue centred approach. Issue centred approach, देखिए इश्यू सेंटर्ड अप्रोच जैसे कि नाम से ही दिख रहा है भाई, है ना, कुछ इश्यूज होते हैं, इसको हम थोड़ा सा डिटेल में ही पढ़ेंगे, जिसके तीन टाइप हैं वो भी पढ़ेंगे। ठीक है, issue centred approach, this approach is centred around issues. देखो कोई भी एक इशू होता है उसके ऊपर अगर हम लेके चलें उस चीज़ को और फिर हम उसके ऊपर बताएं बच्चे को, तो उसको क्या कहेंगे, issue centred approach. Students knowledge and skills from a variety of subject area and incorporate many modes of thinking in coming to understand an issue. ठीक है ना, किसी भी इशू को समझने के लिए हमें कई सब्जेक्ट एरिया को समझना पड़ता है। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ इशू सेंटर्ड की, कि अभी कुछ ही दिनों पहले एक इशू था, मैं ये नहीं कह रहा कि वो पॉजिटिव था, नेगेटिव था, सही था, गलत था, लेकिन एक इशू था। ठीक है, अगर हम उसके ऊपर बात करें, ठीक है, और हम उसको समझाएं या समझें अलग अलग सब्जेक्ट एरियाज में जाके, तो उसको हम इशू सेंटर्ड अप्रोच कहेंगे। जैसे कि अभी एक मुद्दा था क्या, किसान बिल, ठीक है जी, ये एक मुद्दा था, ये एक इशू था किसान बिल को लेके। ठीक है, अब मैं कहूँगा कि भाई किसान बिल को लेके सबके अलग अलग व्यूज़ हो सकते हैं, आपके व्यू अलग व्यू हो सकते हैं, मेरे भी अलग व्यूज़ हो सकते हैं। ठीक है ना, या मैं कहूँगा कि भाई मेरे जो व्यूज़ जो मुझे मेरे लग रहे हैं वो मेरे हैं ही नहीं, वो किसी और के व्यूज़ हैं, मुझे मेरे लगते हैं। ठीक है, सेम आपके साथ भी हो सकता है, किसी और के व्यूज़ को आप अपना समझ के आप उनको अपना मान के बैठे कि हाँ ये मेरे ही व्यूज़ हो गए हैं। तो मैं कहूँगा कि जब हम डिफरेंट सब्जेक्ट एरिया से उस चीज़ को समझते हैं तब हमें सही और गलत का पता चलता है। ठीक है, जैसे कि इसी किसान बिल के ऊपर ही अगर आप देखें लगभग तीन साढ़े तीन घंटे की है एक वीडियो है, डॉक्टर विकास दिव्य कीर्ति, अगर आप जानते हैं, ठीक है भाई, ज़बरदस्त व्यक्ति हैं ये डॉक्टर विकास दिव्य कीर्ति, ठीक है। तो इन्होंने बताया किसान बिल के सारे प्रोज एंड कॉन्स के बारे में। वो थोड़ा सा क्या है कि वो इश्यू सेंटर्ड अप्रोच लेके चलेंगे, एक इश्यू को लेके उसके बारे में वो सारी चीज़ें सारी बातें बता रहे हैं। अगर आपने नहीं देखा तो ज़रूर देखना, काफ़ी अच्छा इन्होंने एक्सप्लेन किया है इस चीज़ को, ठीक है। बिल्कुल न्यूट्रल होके चले कि ना इस तरफ, ना सरकार की तरफ, ना किसानों की तरफ, जो है सच वही बताया, ठीक है। तो अब इसके जो ये इश्यू सेंटर्ड अप्रोच है, इसकी तीन फॉर्म हो सकती हैं, ठीक है, या तीन टाइप हो सकती हैं। पहली क्या है, इनके ऊपर भी क्वेश्चन बने इसीलिए बता रहा हूँ मैं। पहली क्या है, कोरिलेटेड Curriculum, ठीक है, जब हम Curriculum को कोरिलेट करके समझाते हैं, ठीक है। जैसे कि आप अगर इसमें देखेंगे किसान बिल के बारे में विकास डॉक्टर विकास दिव्य कीर्ति जी ने बताया जो, ठीक है, तो आप देखेंगे कि वो अलग अलग सब्जेक्ट्स को कोरिलेट कर रहे हैं, हिस्ट्री को भी लेके आ रहे हैं, ज्योग्राफी को भी लेके आ रहे हैं, इकोनॉमिक्स को भी लेके आ रहे हैं, है ना, कि भाई किसान बिल जो है वो किस किस चीज़ से संबंधित है, है ना, उनका कहाँ कहाँ पर असर पड़ रहा है, ठीक है, हमारा जो कल्चर है उसको भी लेकर आ रहे हैं। तो वो क्या है, कोरिलेटेड Curriculum है, वो कोरिलेट कर करके समझा रहे हैं। Here different subjects are taught by correlating each other, जब हमें एक इश्यू को बताना होता है, ठीक है। After that fused curriculum, fuse का मतलब क्या है, यहाँ पर तो क्या था, अलग अलग है, अब हम अलग अलग को क्या कर देते हैं, फ्यूज कर देते हैं। फ्यूज का मतलब एक कर देना, कंबाइन करना। It is combining several specific areas into large areas, है ना। हम क्या करते हैं कि सेवरल जो अलग अलग एरियाज थे उनको कंबाइन कर देते हैं, फ्यूज कर देते हैं एक बड़े एरिया में, ठीक है। और जो तीसरा आ जाता है वो आ जाता है अपना कोर Curriculum. कोर Curriculum क्या होता है, बेसिक Curriculum होता है, मूल होता है। कोर का मतलब होता है जो सबसे अंदर है, जो सबसे मूल है। सर ये क्वेश्चन DSSSB में आए हुए हैं, जी बिल्कुल, और इससे अलग भी जो DSSSB में आए हुए हैं वो भी मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। और एक चीज़ मैं और बता रहा हूँ आकांक्षा मैम या जो भी हैं स्टूडेंट्स, अभी जो DSSSB का जो लेवल बन रहा है वो काफ़ी अच्छा लेवल बन रहा है और उसी के हिसाब से हमें काफ़ी अच्छी ही तैयारी करनी पड़ेगी, ठीक है। क्योंकि जब तक हम ये सोचेंगे कि भाई वो जीन पियाजे वाला सीन चल जाएगा, नहीं चलेगा, अब नहीं चलने का, वो था कभी 2013-14 की बातें थी, वो अब नहीं होता ऐसा, ठीक है। क्या हुआ, दो तीन क्वेश्चन आ गए आपका वाइगोत्स्की का, जीन पियाजे का, अब वो चीज़ें नहीं है, अब थोड़ा सा जो है डेप्थ में चीज़ें आ रही हैं। और ये आपको ये पता है कि भाई एक एक नंबर मैटर करता है, है ना। तो हमें अगर हमारे पास टाइम है तो हमें ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए जो हम छोड़कर चले, मेरा ऐसा मानना है, ठीक है जी। हाँ भाई, और देखो जो पूजा कौशिक है उनकी भी एक बार एक आध बार मान लिया करो, कह रहे हैं जी लाइक शेयर कर दो सब, ठीक है।
जी सर आ गया, ठीक है, चलो जी समझ में आ गया तो बड़ी अच्छी बात है, फिर तो मेरी भी समझ में आ गया, ठीक है। चलिए उसके बाद जो मूल पाठ्यचर्या है वो क्या होता है, it refers to the heart, है ना, जो हार्ट है, जो बीच में है, जो बिल्कुल कोर, जैसे अर्थ का जो कोर है, ठीक है, वो क्या है, heart of experiences every learner must go through, जो हर एक को जाना ही जाना चाहिए जिसके बीच में से, है ना, तो वो क्या कहलाएगा, कोर Curriculum कहलाएगा, ठीक है। It is the main curriculum, ये मेन Curriculum होता है। फॉर एग्जांपल मैं कहूँगा कि maths up to tenth class, maths up to up to tenth class आप में से कोई भी ऐसा नहीं होगा जिसने दसवीं तक मैथमेटिक्स ना पढ़ा हो या ना झेला हो, है ना, कुछ ऐसे भी हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन हाँ करना जरूर पड़ा होगा, ठीक है। तो वो क्या है कि ये क्या है, कोर Curriculum का पार्ट है कि भाई इतना तो हर एक को करना ही पड़ेगा, है ना। कोई भी इशू हुआ उसके अंदर कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो कोर होती हैं, है ना। जैसे कि मैं कहूँगा अभी किसान बिल का मैंने कहा, तो उसमें एक ये शब्द आपने बार बार सुना होगा, एमएसपी, है ना। ये क्या था, एक कोर था, ये इसका हार्ट था जिसके ऊपर बार बार कहा जा रहा था कि एमएस एमएसपी हटा दिया, एमएसपी हटा दिया, ठीक है। अच्छा, जीरो पॉइंट फोर टू भी बहुत मैटर करते हैं, आपका पॉइंट फोर टू से कुछ गड़बड़ तो नहीं हो गई है जी? आ, सुनीता जी, अभी जहाँ तक बात है ना एग्जाम की, DSSSB का अभी तक कुछ फाइनल हुआ नहीं है, ठीक है, कि कब होगा, जिन्होंने अभी अप्लाई किया था उनका। लेकिन हाँ ये पक्की बात है कि केवीएस का आने वाला है, है ना, होपफुली मार्च में केवीएस जो है अपनी नोटिफिकेशन वगैरह निकाल रहा है। तो और मेरा ये मानना है कि आप एक बार तैयारी करो ढंग से, कहीं ना कहीं हो ही जाना है, है ना। केवीएस में हो जाए, एनवीएस में हो जाए, DSSSB में हो जाए, जिस मर्जी में हो जाए। और एक बात और मैं बता दूं आपको कि अगर आपका किसी एक चीज़ में हो जाता है, ठीक है, तो आपका दूसरी चीज़ में भी होने के बहुत बहुत चांसेस हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? क्योंकि आपकी तैयारी उस लेवल की हो चुकी है, इसीलिए हो जाता है क्योंकि उस टाइम पे आपकी तैयारी उस लेवल की हो चुकी है। जैसे कि मैं कहूँगा कि भाई मान लो आपने टेंथ क्लास की सीबीएसई से, मान के चलो, तो आपने अगर टेंथ क्लास सीबीएसई से कर ली है तो आप टेंथ क्या आ, हरियाणा बोर्ड से नहीं कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। क्या आप बिहार बोर्ड से टेंथ क्लास नहीं कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। क्या आप यूपी बोर्ड से नहीं कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपके पास टेंथ क्लास जितनी नॉलेज आ चुकी है। तो सेम है कि अगर आपको एक लेवल की नॉलेज आ जाती है तो फिर आप जिस मर्जी टेस्ट में बैठ जाएं आपका वो टेस्ट क्लियर हो ही जाता है। आपने देखा ना, या तो नौकरी मिलती नहीं है लोगों को, मिलती है तो तीन चार एक साथ मिलती हैं। वो इसीलिए होता है क्योंकि जो तीन चार एक साथ मिली ना उस लेवल की उसकी तैयारी हो चुकी है, वो जिस भी को भी देगा वो होगा ही होगा, ठीक है। तो आप बस तैयारी पे ध्यान दो, और आपको तो पता ही है भाई, कर्म के कर्म करो बस, फल की इच्छा तो हमें करनी ही नहीं है, फल तो अपने आप मिलेगा अगर हम कर्म करेंगे ढंग से। तो आपकी तैयारी अगर अच्छी होगी तो ऐसा कैसे हो सकता है कि भाई एग्जाम क्लियर ना हो, पॉसिबल ही नहीं है। अच्छा, आप, आप देख लो जी, आपके सामने एग्जाम्पल है रोहित सुनीता सिंह जी का पॉइंट फोर टू मार्क्स से सिलेक्शन रहा है। आप समझ पा रहे हैं? तो एक एक नंबर मैटर करता है, कोई भी आप सब्जेक्ट या कोई भी टॉपिक जो है वो छोटा समझ के ना चले, बहुत मैटर करता है, ठीक है। और ऐसे टॉपिक तो और भी ज़्यादा मैटर करते हैं, क्योंकि मेरा ये मानना है कि सिलेक्शन ये वाले टॉपिक कराते हैं जो इनको करता है बच्चा, नॉर्मल तो सभी पढ़ ही लेते हैं, इनको कोई कोई बच्चा पढ़ता है, ठीक है, और वो कोई कोई का ही सिलेक्शन होता है, सबका नहीं होता है, ठीक है। तो जहाँ तक बात करें भाई कोर Curriculum की, ये क्या है, हार्ट है, जिसको पढ़ना ही पड़ता है और सभी को पढ़ना पड़ता है। आप सभी ने टेंथ क्लास तक किया ही होगा मैथमेटिक्स, ठीक है। चलो अब इसका आंसर दे दो, थोड़ा सा ये है क्लियर नहीं है, मैं पढ़ के बता देता हूँ। इन द कोर Curriculum, सार पाठ्यचर्या में, ठीक है, और जो आंसर है मैं वही बता देता हूँ, शायद आपको पढ़ने में प्रॉब्लम आएगी। आंसर है इसका option number two, experience begins, experience begins with a common area of all students. यहां पर लिखा है भैया experience begins with a common area. Common area जो है ये कोर की बात पे चला गया है, ऑफ ऑल स्टूडेंट्स, मतलब सभी स्टूडेंट्स के लिए एक कॉमन एरिया होता है जिसको आप कहेंगे कोर Curriculum हम कहते हैं, ठीक है। बाकी और आप पढ़ लेना, इसमें वो चीजें नहीं है। अच्छा जी, वही मैं कह रहा हूँ ना भाई। और इस चीज को भी आपने देखो फील किया होगा, माना होगा, समझा होगा कि हमारी कॉग्निटिव डेवलपमेंट हो रही है with the passage of time, जैसे जैसे समय जा रहा है। और कॉग्निटिव डेवलपमेंट होने का मतलब ये है कि आपने, जैसे कि हम पढ़ते हैं ना रोबो डेविड हैविगहर्स्ट को, हैविगहर्स्ट को आपने पढ़ा, हैविगहर्स्ट क्या बात करता है, डेवलपमेंटल टास्क की बात करता है, ठीक है, कि भाई एक पर्टिकुलर टाइम होता है, एक पर्टिकुलर डेवलपमेंट स्टेज में कुछ एक टास्क होती हैं जो आदमी को करनी चाहिए, और अगर उस टाइम पे उसने वो नहीं किया या उस टाइम पे उसकी वो डेवलपमेंट नहीं हो पाई तो आने वाले समय में उसको समस्याएं होंगी। तो मैं इस बात को थोड़ा सा रिलेट करना चाह रहा हूँ आपसे कि जो आपका एक पीक टाइम होता है जॉब लगने का, ठीक है, अगर उस टाइम पे आप लग गए तो ये मान के चलो कि लग गए, अदरवाइज मैं कहूँगा कि आगे अगर आप सोचे कि भाई नेक्स्ट टाइम करेंगे, नेक्स्ट टाइम करेंगे, अगली बार और, अगली बार और, वो अगली बार फिर कभी नहीं आएगी। इस चीज़ का आप आश्वासन रखना, ठीक है ना। बाई चांस की बात है, तुक्का लग गया लग गया, अदरवाइज आमतौर पे नहीं आती है। क्यों नहीं आती है? एक तो हर साल कंपटीशन बढ़ता चला जाता है, है ना। पेपर का जो एक जो लेवल है वो बढ़ता चला जाता है। आप भी देखिए कि 2018 में, 2017, आप देखिए 2017 का DSSSB का पेपर उठा के देखिए, उसके बाद 2018 वाले उठा के देखिए, उसके बाद 2019 वाले उठा के देखिए, आपको अलग से अंतर नजर आ जाएगा कि हमें देखिए किस तरीके से लेवल में चेंज आ रहा है। तो अगर आप सोचते हैं कि अगले साल हो जाएगा तो इसका मतलब वो और ज़्यादा टफ हो जाएगा वो आपके लिए, ठीक है ना। हमारा माइंड कहता है कि इस लेवल तक हम पहुंच गए, अब तो मैं पार ही पास ही हूँ, जबकि ये पता चले कि भाई जो पेपर का लेवल है वो ये नहीं रहा है, अब वो ये हो गया है। तो अब आपको यहाँ से यहाँ नहीं जाना है, आपको यहाँ पर जाना पड़ेगा, ठीक है। और जो और जो स्टूडेंट्स होते हैं वो तैयारियाँ कर रहे हैं, ठीक है। तो इसका आंसर भाई हाँ दिख नहीं रहा, इसलिए मैंने बताया टू इसका आंसर है, experience begins with a common area of all students, ठीक है। तो मेरा तो ये मानना है कि भाई अगर आपके पास टाइम है अभी, तो अभी वो समय है, एक बार तैयारी कर लो छः एक महीने की लगातार ढंग से, सिलेक्शन को कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। पर एक टाइम होता है, उसके बाद नहीं होती है चीज़ें, ठीक है। हर चीज़ का एक समय होता है। और भाई लास्ट में जो होगी हमारी, ये सबसे बेस्ट मानी जाती है, ये हमारी क्या, Eclectic Approach, है ना। Eclectic Approach का मतलब पता है क्या होता है? इक्लेक्टिक, इक्लेक्टिक होता है कि भाई जो चीज़ अच्छी लगे। इक्लेक्टिक का मतलब होता है उदारवादी, है ना। जैसे कि इंटेलिजेंस में भी हम पढ़ते हैं, इंटेलिजेंस में भी एक थ्योरी होती है इक्लेक्टिक थ्योरी ऑफ इंटेलिजेंस। और इक्लेक्टिक थ्योरी ऑफ इंटेलिजेंस हम किसको कहते हैं? टू फैक्टर थ्योरी को, ठीक है। टू फैक्टर थ्योरी का मतलब ये है कि भाई चल यार तेरी भी ठीक तेरी भी ठीक। Eclectic Approach क्या कहती है कि भाई जब हमें किसी भी बच्चे को एक अगर बेटर अंडरस्टैंडिंग देनी है, बेटर नॉलेज देनी है, तो हमारे पास जो भी अप्रोच है हमें उसी का प्रयोग कर लेना चाहिए, या एक से ज़्यादा अप्रोचेस का मिला जुला के प्रयोग कर लेना चाहिए, ठीक है ना। अगर हम मिला जुला कर प्रयोग करते हैं तो उसको हम इक्लेक्टिक कहते हैं, उदारवादी कहते हैं। उदार का मतलब ही ये होता है कि चल भाई तूने जो कहा वो भी ठीक है, तूने जो कहा वो भी ठीक है, सबकी बातें मान लेते हैं और हम सबकी बातों का प्रयोग करके इस पे काम को करते हैं, ठीक है। Eclectic Approach का मतलब क्या है? It is a combination of approaches. Yes, ध्यान रखेंगे, जो अभी तक हमने नो अप्रोच पढ़ी है उनका जो कॉम्बिनेशन है वो क्या कहलाता है? Eclectic Approach कहलाता है। Used as per the requirement, जो रिक्वायरमेंट के हिसाब से यूज किया जाता है, ठीक है। चलिए अब चलते चलते इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं।
हाँ बिल्कुल, रिजल्ट आने के बाद में प्रिपरेशन स्टार्ट करना ही गड़बड़ है, है ना। मैं वही कह रहा हूँ ना कि आप फल को देख रहे हो, कर्म नहीं देख रहे हो। अगर कर्म को देखोगे तो फल को देखने की जरूरत ही नहीं है, है ना। मतलब आप सिर्फ तैयारी करो, पढ़ने के लिए पढ़ो कि भाई मुझे नॉलेज लेके लेनी है और इसलिए मुझे पढ़ना है। पेपर कैसे नहीं होगा, मजाल नहीं है पेपर ना हो, ठीक है। वही मैं कह रहा हूँ ना कि पहले के क्वेश्चन बहुत आसान है। अब आप ये मान के चलिए कि जो 2022 में होगा वो 2019 से टफ होगा, है ना, और जो 2023 में होगा वो उससे भी ज़्यादा टफ होगा। तो आप ये मत सोच के चलिए कि भाई आपका जो चांसेस हैं वो बहुत ज़्यादा पड़े हैं। 3 साल से तो वैसे ही नहीं हुआ 2019 के बाद, ठीक है, अब 22 में होगा, तो थोड़ा सा आप सीरियस रहें इसको लेके। Uh, if two or more methods are mixed up for teaching, the teaching method will be known as, क्या कहलाएगा जी? इक्लेक्टिक मेथड, है ना। आपके सामने ही आया है क्वेश्चन, तो ऐसा कुछ पूछा जाता है एग्जाम में। ओके, उदार विधि कहा जाता है उसको। चलो जी, एक ये भी बता दो क्या होगा इसका आंसर, शाबाश जल्दी से। In this approach selected topics of study suitable for the age, ability and interest of children are included in the curriculum and each topic is dealt with completely in the class where it is first introduced. देखते हैं आपको कितना याद है। प्लीज इसका देखिए नंबर नहीं है तो आप ना नेक्स्ट करके करेंगे जी, मोस्ट वेलकम। आप कहेंगे नेक्स्ट करके और फिर आप लिखेंगे इसका आंसर ए बी सी, या फिर इस, आप करेंगे इसका आंसर देंगे 1 2 3 4, इसका आंसर उससे अलग होना चाहिए, तो आप 1 2 3 4 में करेंगे, ना कि ए बी सी डी में, ताकि मुझे पता चले कि हाँ आप इसी का आंसर दे रहे हैं, पिछले वाले का नहीं दे रहे। <coughs> शाबाश, जल्दी से लास्ट क्वेश्चन है, उसके बाद क्लास करेंगे भाई, एंड करेंगे। देखते हैं आपको याद कितना है, इसीलिए मैं इसको लास्ट में लेके आया हूँ। 1 2 3 4 में आंसर देना है जी, प्लीज। नेक्स्ट बी, आकांक्षा गर्ग ने कहा। चलिए कोई और, वेरी गुड। देखते हैं किसको कितना याद है, कौन कितना याद रख पाता है, चीजों को समझ पा रहे हैं या नहीं समझ पा रहे। नेक्स्ट बी, करिश्मा गुप्ता, अरे वाह भाई, करिश्मा मैडम पढ़ने में तो सही है। गुरमीत कौर दो, अरे वाह, फिर तो आप सब सही कह रहे हैं भाई, वेरी गुड, है ना। जो ईच टॉपिक को is dealt with completely in the class where it is first introduced, जिस क्लास में इंट्रोड्यूस किया अगर उसी में उसको फिनिश करवा दिया तो उसको हम क्या कहते हैं, Topical Approach कहते हैं, जो कि हमारी सबसे पहली अप्रोच थी, है ना। तो इसका आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर टू ही इसका आंसर है कि कुछ ऐसा Curriculum, जैसे कि मैं कह रहा हूँ, कह रहा हूँ ना कि भाई आज हमने शुरू किया अप्रोचेज, और अगर अप्रोचेज को कंप्लीट, जितनी भी अप्रोचेज हैं जो मुझे मिली दस अप्रोचेज, अगर उनको हम एक ही क्लास में ख़त्म करवा देते हैं सभी को, तो वो Topical Approach है, ठीक है। चलो जी एक क्वेश्चन और आ गया, फिर फटाफट से ख़त्म करते हैं। ये भी बता दो, कोई बात नहीं, चलते चलते देखी जाएगी। इसको एबीसीडी में बता देना आप, थोड़ा सा चेंज हो जाएगा ना। शाबाश। The dash approach often called spiral is a way of organizing a curriculum by laying out basic concepts, covering other related material, and then circling back around to the basic concept and filling in more complexity and depth. चलिए देखते हैं कौन कितना समझ पा रहा है। शाबाश शाबाश। इसका आंसर ए बी सी या डी देंगे आप, ताकि पता चले कि नेक्स्ट की बात कर रहे हैं। A B C D, A core है, बी Widening Horizon है, सी कंसेंट्रिक है और डी इश्यू सेंटर्ड है। क्या आंसर होगा? Very good. Last C three, Akanksha Garg. Akanksha madam आप तैयारी कर रहे हैं, लग रहा है, दिखाई दे रहा है कि आप सच में ही सीरियस हैं पढ़ाई को लेके। शाबाश। कोई और? चलिए भाई खत्म ही करना है। देखो स्पाइरल जो Curriculum है उसमें भी क्या होता है कि हम रिवाइज करते हैं, रिपीट करते हैं उसी चीज़ को और फिर हम आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पर जो ये कह रहा है circling back around the basic concept and filling in more complexity and depth, जैसा कि हमने शुरुआत में किया था कंसेंट्रिक में। टॉपिकल में क्या था, एक ही ग्रेड में खत्म करवाना। कंसेंट्रिक में क्या था कि हमने पहले एक छोटी सी चीज़ बताई, फिर उसी से रिलेट करके अगली बार फिर हमने अगले ग्रेड में कुछ और गहराई से बताया, फिर उससे अगली ग्रेड में फिर हमने और गहराई से बताया, जो सर्कल्स से बने हुए थे अगर आपको याद है तो, ठीक है। तो वो जो अप्रोच है वो कहीं ना कहीं स्पाइरल से मिलती जुलती है, इसलिए इसको क्या कहा गया है, कंसेंट्रिक। इसका जो आंसर होगा वो Concentric Approach रहेगा। ओके, चलिए जी, कल जो हम बात करेंगे इसकी करेंगे, तो तब तक के लिए भाई Curriculum को कैसे डेवलप करना है, है ना, Curriculum डेवलपमेंट एंड प्रोसेस, क्या क्या प्रोसेसेस हैं Curriculum को डेवलप करने के लिए, Curriculum कैसे बनाया जाए, वो सारी चीज़ें हम देखेंगे, ठीक है। तो तब तक के लिए भाई कल के लिए thank you so much, good night to all, शुभ रात्रि, और मिलते हैं कल 10 बजे। तब तक के लिए stay tuned with pavitracademy and bye to all, good night.